अंतर जन्पदी पुरसकार घोषित पशु चोर सहित कुल साथ अभ्यूकतों को चोरी के 24 भैस 9 बकरी दू अदद अवय तमंचा और कार्तू सहित चोरी के माल की बिक्री के 41,700 रूपे नकत के साथ गिरफतारी और जन्पद के कुल 17 थानों से कुल 27 मुकदमों का किया गया अनावरण इसके संबंद में पुलिस अधिक्षक हेमराज मीना का अधिकारिक वक्तब सुनेंगे आप पहले जाने समाचार आजमगड के कुल 17 थाना से 27 मुकदमों का किया अनावरण मुबारण पूर पूरिस ने साथ अभियुक्तों को चोरी के कुल 24 भैस, 9 बकरी, 2 अदा दवय तमंचा और कार्थू सहित चोरी के माल के विक्री के नगद 41,700 रूपए के साथ किया गी रफतार दिनांक 19.10.2024 के सुबाह लगवक चार बजे वादी मंजू प्रजापती, पुत्र स्वर्गी सुधू प्रजापती, निवासी गराम लंगण पूर थाना मुबारण पूर जनपद आजमगड के घर के वाहर जोपड़ी में बधी भैस को अग्यात चोरों द्वारा चोरी क कर लिया गया, इसके संबन्द में वादी द्वारा थाना इस्थानी पर आकर प्रार्थना पत्र दिया गया, जिसके आधार पर मुकद्मा पंजीक्रित किया गया, दिनांक 7.11.2024 को भोर में लगभग तीन बजे वादी नंदलाल यादो, पुत्र स्वर्गी रामलखन गया, इसी करम में आज दिनांक 10.11.2024 को प्रभारी निरीक्षक निहार नंदन कुमार मैं हमरा और स्वाट टीम के प्रभारी निरीक्षक नंद कुमार तीवारी मैं हमरा की संजुक्त टीम के द्वारा, प्राप्त सूचना के आधार पर कुल 6 अवियुक्तों, मुहमद वा गुजर पार पूल के पास से समय करीब एक बचकर 49 मिनट पर गिरफतार किया गया तथा अन्य अवियुक्त इसकार पियो और पिकप से भाग निकले गिरफतार अवियुक्तों के कबजे से 6 अदद 20 अवियुक्त मुहमद वाकिफ पुत्र अब्दुलकलाम ग्राम नियाउज थाना पूल पर जनपत आजमगड के कबजे से एक अदद तमंचा एक जिन्दा कार्तूस बरामत किया गया इसी तरह 10,000 रुपे की इनामिया अवियुक्त मुहमद साजिद पुत्र नि अन्य अठारा भैस और नौ बकरी की बरामत गी और एक अन्य अवियुक्त अलकमा उर्फ जुनेद पुत्र कमर उर्फ शफी निवासी पठान टोला थाना कोत्वाली जनपत मौ की गिरफतारी समय करीब 3.40 मिनट पर की गई गिरफतार सुदा अवियुक्तों से चोरी की भै इसे बंदी रहते थी और अन्य जो मवेशी हैं वो बंदे रहते थे उनको एक गैंग लगातार चोरी की घटनाय कर रहा था और उसके बाद में उसको लेया के ये लोग कहीं दूशे चेकर देज दुते थे हम लोगों ने इसमें काफी मैनत किया और बाद में जहनकर ही मिली बहते हैं कि कुछ लोग पूर-फिलर के अंदर आर जो बैंस या बकठी हो या गाय ओ इनको लोग चोरी करतेए और चोरी करने के बाद में नो लेया के पास ही ए आसपास कि जनgestive धैर वहां से सहीरिय रगदेते थे और उसके बाद में तर उसके दूखे या उनको गैंत ही इसी में आज थाना मुवरख पुर में हुई है और 50 अन थानों में साथ लोगों की ग्रवताराई हूई है जिसमें एक मुअमदबाक्य पर एक साजिद है wowamadबाकि पर पूर थाना के रहने वाले है साजिप, सबगू, απόरोज यह जियनपुर के रहने वाले हैं मुस्तप के रहनेवाले हैं, इसके लबाएव सकी हम्हिप हैं धाना निजामबाद के रहने वाले हैं अलकमा उर्फ जुनेद वाली न्य된पध महुप के रहने वाले हैं और इन लोगों के पूर पूर्व में भी कई मुकदमें रहे हैं तो इन सब लोगों से टोटल जो में हमारी में 17 ठानों में गड़नाए हुई थी तरीब 27 गतनाओं का इसमें खुलासा किया गया है और इनके पास से 24 जो बैंस के जानवर है उसके वो मिले हैं और इसके अलाबा नौ बकरीन के पास से मेली है, दो तमंचा मिले है, दो कार्थूस मिले हैं और इसके अलाबा जो इन लोगों ने पूर में जो गतना एकारिद की जिन जानवरों को रहना भेच दिया था उसकी भेचने की जो करीड एककाल इसे जासर के नगट बंदा से इनके पास से गरामद हुई है यह एक बड़ा साथिटाइक का गैंग था इसे स्टॉर से ऐसे लोगों के टार्गेट बनाते थे जो विचारे गरीब लोग होते थे और अपने जो जानवर है उनको बाहर खुले में बाहनते थे घर के सामने और वहीं से चोरी करके ले जाते थे और इसे अन लोगों की जो आजी भी काया है वह बहुत ज़्यादा प्रवागी थोती थी और यह हम सब लोगों के लिए एक बड़ा चिंता के दिसे था कि उन लोग इसके लिए पूरी टीम में काफी मैंनद किया गया है और अलग-अलग जगह से इनकी रिकवरी भी की गई है और बाकी इसमें अन और वी लोग है जो कि इस पूरे ग्रो में सम्मिलिता है और यह ना के वल यह ग्रो जन्पद आजमगड में चोरियां करता था तो वहां पर जयनकारी की जा रही है और जयनकारी करके इन तब के दूट देश्मे सब्सक्राइब की जाएगी और आगे इन स अगे जानता है यह गतना के सकते हैं लेकिन एक जग्ति जिसके यहां से चोरि की गटना होती है तो उसका पूरा परिवार पूरे परिवार की आजिलिका उसे प्रभावित होती है कि यह सब लोगों के लिए एक बड़ा इंपोर्टेंट जिसे था और इसलिए इसमें इसमे कीमत है मार्केट में कोई भी वहांस आप कहीं से खरीदेंगे तो सस्की वहांस वह भी पचास जार से उपर की रेट में मीती है तो इक बहुत बड़ी धंड़ा सी इस तरह की जो क्राइम है उसे लोग अर्जित करते हैं और दूचरा ही होता है कि जो आपने किसी का अगर न इस तरीके से लोग इसमें काफी इनको मुनाफ़ा कमाते थे और फोर वीलर में पीछे की जो सीट है जो जानकारी मिली है जाड़ी अभी बरामत नहीं है उसके बरामत करना है उसमें पीछे की सीट अटा रख लेती है और एक एक दो-दो जिवान मालब जो मवेसी है उनको इनके दोरा चुराया जाता था पहले इंटिफाई करके रोड के कहीं आसपास में बंदी ही फुले में उसको यह लोग बिसेस्तोर से टार्गेट कर पे फिर बाद में उसको लेया के कहीं दूर से जनपद में रख दिया और फिर उसको फिर जैसे जो भी मोल वाव करके और इसको बेचने का ये काम दिसेस्तोर से करते हैं और जानपदों पर भी सक्रीट है यह आसपास के जैसे गाजी तुर जानकारी मिली किन लोगों ने गाजी परनावी चोरिया की है इसके अलाबा इधर अमेड कर नगर से लेके माहू और बगल मेजॉनपूर यहां पर इसको पर एक वेक्ति है उसको पर दस जार उपर इसमें आम चाह से लोगों पर बटाया है यह देखी है हमारे यहां पर सत्रा थानूरी गतना यह दो ने अक्साप किया और उनका इस मानावन भी किया रहा है और उनसे संबन ही कि जो भैस ही ब्रामद भी ने इन से के गई है जो ब जान्वर इनमीं आटमे जानवर के पने हमाहिय को पीट होता है उसके बारे में बूली को जानवर को बह다 है ना जानवर को बूलता है तोस के नोग हिर प१्त नोगों कर दो कर दो कर दो कर दो